हे माय डियर स्टूडेंट्स, क्या आप लोगों को पता है कि इस पूरे दुनिया में तीन हज़ार स्पीसीज हैं सांपों के, जिसमें से केवल ट्वेंटी परसेंट ऐसी स्पीसीज हैं, यानी लगभग समझो कि सिक्स हंड्रेड स्पीसीज होती हैं ऐसी जो वेनेमस होती हैं, और केवल सात परसेंट ऐसी स्पीसीज होती हैं, यानी इक्वल टू टू हंड्रेड स्पीसीज ऐसी होती हैं स्नैक्स की जो सिर्फ ह्यूमन को मार सकती हैं, बाकी नहीं मार सकती। They all are non venomous, यानी वेनेमस स्नैक्स कितने होते हैं? सिर्फ ट्वेंटी परसेंट ही होते हैं। अगर मैं इंडिया की बात करूं तो इंडिया में टू हंड्रेड सेवेंटी स्नेक के स्पीसीज पाई जाती हैं, जिसमें से सिर्फ सिक्सटी स्पीसीज जो होती हैं वो वेनेमस होती हैं। अब यहाँ मैं आप लोगों के सामने एक क्वेश्चन पूछूंगा कि what is the difference between poisonous and venomous. तो बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है बच्चों कि पॉइजनस ऐसी चीज़ों को बोलते हैं जिसको खाकर हम मर जाते हैं, और वेनेमस हम ऐसी चीज़ों को बोलते हैं जिसके काटने से हम मर जाते हैं। तो अब आप ये बताओ कि स्नेक्स जो है वो पॉइजनस है या वेनेमस है? तो आज तक आप स्नेक्स आर पॉइजनस पढ़ रहे थे, अब से आप बोलोगे स्नेक्स आर वेनेमस। क्यों? क्योंकि सांप के काटने से हम मर जाते हैं, सांप को खा के नहीं मरते। तो जिस चीज़ को हम खा के मर जाएं वो पॉइजनस, और जिस चीज़ के काटने से हम मर जाएं वो वेनेमस। तो प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं स्नेक, जिसको लिखा है D.H. Lawrence ने, और इसका एक्सप्लेनेशन दूंगा मैं। तो आगे बढ़ने से पहले ये सरसों का खेत दिख रहा है ना, अच्छे से देख लो। इस खेत में क्या हो रहा है, ये जो सरसों के पौधे हैं ना, मस्टर्ड प्लांट्स, ये क्या कर रहे हैं, आपस में हिल रहे हैं। अगर यहाँ पे एक पोएट रहता ना, अगर आप में से कोई पोएट हो जो पोम्स लिखते हो, तो अगर उसकी या उनकी नज़रें अगर इन मस्टर्ड प्लांट्स को देख रही होंगी ना, तो वो अलग ही लेवल से चीज़ों को देख रही है। तो ऐसे क्या होता है कि जो पोएट्स होते हैं वो पूरी दुनिया को एक अलग ही नज़रिए से देखते हैं, उनकी नज़र में चीज़ें ना बिल्कुल अलग होती है। जो पोम है, इस पोम में क्या होता है, एक पोएट जो है वो एक सांप को देखते हैं, स्नेक को देखते हैं, और उसी के ऊपर उन्होंने क्या किया, पूरा का पूरा बोलो तो पोम लिख दिया। अब ये पोएट है कौन भाई? ये हमारे हैं D.H. Lawrence, जो कि एक English novelist, story writer, critic, poet, painter भी थे, और इनको one of the greatest figures in twentieth century भी माना जाता है English literature में। यानी जो ट्वेंटियथ सेंचुरी का जो English literature है ना, जिसको हम पढ़ रहे हैं या हमारे जो पहले वाले जनरेशन थे, उनके लिए ये बहुत ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट फिगर बन जाते हैं। इन्होंने एक पोम कंपोज किया दैट इज़ स्नेक, जिसको कंपोज किया गया था नाइनटीन ट्वेंटी थ्री में, और ये इनके एक बुक में पब्लिश हुआ था। उस बुक का क्या नाम था? बर्ड्स, बीस्ट एंड फ्लावर्स। और ये जो एक पोम है जो जिसको हम पढ़ने जा रहे हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सा है, मतलब ये बहुत फेमस पोम है D.H. Lawrence का, ठीक है। और ध्यान रखना, इस पोम की कोई राइमिंग स्कीम नहीं है, ये फ्री वर्ड्स में लिखा गया है, है ना। और मॉडर्निस्ट लिटरेचर का ये एक रिप्रेजेंटेटिव है। कहने का मतलब कि जो मॉडर्न लिटरेचर में पोम्स लिखे जाते हैं ना, आज राइमिंग स्कीम का कुछ पता ही नहीं होता, वो फ्री वर्ड्स में लिखते हैं। तो बहुत मैंने आप लोगों को वेट करवा लिया, अब हम लोग चलते हैं सीधा पोएम की ओर। देखो यहाँ पे कुछ बच्चे आए होंगे ऐसे जिनको सिर्फ स्टोरी से मतलब है या उस पोएम में क्या हुआ है उनसे मतलब है, एक्सप्लेनेशन उनको नहीं जानना, ठीक है। तो उनके लिए ये वीडियो थोड़ी देर तक होगा, और जिनको पूरा वीडियो देखना है, एक्सप्लेनेशन के साथ देखना है, वो पूरा एंड तक जरूर रुक के जाना। तो अब होता क्या है, बड़ा ही सिंपल सा इस पोएम में एक इंसिडेंट होता है, यानी जो वाटर ट्रफ होता है, वाटर ट्रफ क्या होता है, ये जो प्लेस देख रहे हो जहाँ पे वाटर गिर रहा है, जहाँ से वाटर निकल रहा है एक तरह से बोलो, इस वाटर ट्रफ के पास एक Snake आता है। क्या करने के लिए? पानी पीने के लिए। अब उस Snake को नहीं पता कि उसके आसपास कोई आने वाला है, और हमारे जो पोएट हैं उनको बड़े जोर की प्यास लगती है, क्योंकि ये गर्मी का समय होता है और वो क्या होता है, अपने शॉर्ट्स में होते हैं, मतलब गर्मी, भीषण गर्मी पड़ रही थी और वो अपने शॉर्ट्स में होते हैं। उनको लगता है चलो भाई थोड़ी ठंडी ठंडी पानी पी ली जाए। तो वो अपना जो पिचर है, यानी हाथ में वो मग्गा जो है, उस मग्गे को पकड़कर वो चले जाते हैं पिचर के पास। हाँ, क्या बोल रहा हूँ मैं, उस मग्गे को पकड़कर वो चले जाते हैं वाटर ट्रफ के पास, ताकि वो वहाँ से पानी भर के उसमें से वो पानी पी सके। तो जैसे वहाँ पे जाते हैं उनको क्या दिखता है कि एक Snake ऑलरेडी वहाँ पे आया हुआ है पानी पीने के लिए। तो वो बिल्कुल मैनर के साथ वहाँ पे खड़े हो जाते हैं ताकि जो पहले आया है उसे पहले दिया जाए, यानी फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व वाली जो पॉलिसी है वो इसको अपनाते हैं कि पहले सांप आया है यहाँ पे तो क्यों ना उसको ही पहले पानी पी लेने दिया जाए, फिर मैं जाऊँगा। तो अब क्या होता है, वो Snake वहाँ पे बैठ के पानी पी रहा होता है। पीने के बाद जब तक वो पानी पी रहा होता है तब तक हमारे पोएट जो है ना वो बड़े ही अच्छे तरीके से उस सांप को देखते हैं, उसे एडमायर करते हैं और उसके बारे में बताते हैं। इस पोएम में आपको दिखेगा। लेकिन अचानक पता नहीं उनके माइंड में एक थॉट आता है कि ऐसा बताया गया है कि जो ब्लैक कलर की स्नेक्स होती हैं वो नॉन वेनमस होती हैं और जो गोल्डन कलर की होती हैं वो वेनमस होती है। तो ये जो Snake था वो गोल्डन कलर का था, वो वेनमस था। तो उनका एजुकेशन उन्हें ये कहता है कि तुम अगर ब्रेव हो, यानी तुम अगर डरपोक नहीं हो, तो तुम अभी कभी क्या करोगे, एक डंडा उठाओगे और उस Snake को Snake को वहीं मार डालोगे। यानी एजुकेशन कहता है कि अगर तुम्हें कोई वेनमस Snake दिखे तो उसे वहीं मार डालो। लेकिन हमारे पोएट जो है वो उस सांप को नहीं मारना चाहते, क्योंकि वो एक बहुत ही ब्यूटीफुल क्रिएशन ऑफ nature उनको दिखता है, ठीक है। और अब होता क्या है कि जब वो सांप पानी पी लेता है तो पी लेने के बाद वो वापस अपने क्रैक्स में जाना चाहता है, यानी जहाँ से वो निकला था उस अर्थ के क्रैक में जाना चाहता है। लेकिन जैसे ही वो आधा अंदर जा चुका होता है तभी हमारे पोएट के माइंड में क्या instinct आती है उनको समझ में नहीं आता। वो एक डंडा उठाते हैं और फेंक के उस सांप के ऊपर मार देते हैं। और जब वो मारते हैं तो उनको ऐसा लगता है कि उस सांप को लगी नहीं, लेकिन जैसे ही वो डंडा उसके बॉडी को टच करता है वो और जल्दी से उस बिल के अंदर चला जाता है। अब इस बात से हमारे पोएट को इतना ज़्यादा पछतावा होता है कि आखिर उस सांप ने कुछ करा ही नहीं, लेकिन मैंने क्या किया, उसको परेशान किया। बिल्कुल उसी के जैसा जैसे rime of the ancient mariner में उस मैरिनर ने क्या करा था, एल्बाट्रॉस को मार दिया था बिना किसी मतलब का, और फिर वो बाद में पछताने लगता है। वैसे हमारे पोएट पछताते रहते कि मैंने ऐसा बेहुदा हरकत किया ही क्यों।
मुझे तो करना ही नहीं चाहिए था। पता नहीं वो अपने आप में ना गिल्ट फील कर रहे थे। और यही है पूरा जो है वो पोम आपके सामने है, ठीक है। तो आई होप कि ये समरी पूरे पोम की आपको समझ में आ गई है। ऐसे मैंने रिटर्न समरी आपको दे रखा है ताकि आप इजीली उसको पढ़ के अच्छे से समझ सको। सो, अब हम लोग चलते हैं थीम की ओर, क्योंकि अब हम एक्सप्लेनेशन की ओर जा रहे हैं तो हर एक चीज़ आपको ना अच्छे तरीके से समझनी पड़ेगी। So the poem is like an ode to the snake as the poet is full of admiration and respect for the majestic creature. अब यहाँ पे एक टर्म आ रहा है दैट इज कॉल्ड ओड। अब ओड क्या होता है बेटा? ओड एक प्रकार का पोम होता है जो क्या करता है, किसी भी चीज़ के एडमिरेशन में लिखा जाता है। यानी जब हम किसी की तारीफ करते हुए एक हम पोम लिखते हैं that is called an ode. एक ओड लिखा गया था ओड टू द नाइटिंगल, यानी उस नाइटिंगल की प्रशंसा की जा रही है उस ओड में, यानी कोई भी नेगेटिव बातें आपको नहीं दिखेगी। तो यहाँ पे जो पोएट है वो फुल ऑफ एडमिरेशन है, वो एडमायर करते हैं किसको, उस सांप की ब्यूटी को। It gives us an opportunity to get a glimpse into the depth of human nature. The poet examines the conflict between education and accepted attitudes. यानी अभी मैंने क्या बताया कि उनके एजुकेशन क्या सिखा रहा था कि सांप को मार डालो क्योंकि ये वेनमस है, लेकिन उनका एटीट्यूड क्या बोल रहा था कि नहीं, मैं ऐसा नहीं करूंगा। The poet criticizes modern human education which makes man an enemy of nature. He refuses to accept the beauty of the other creation. The poet wants man to mend his ways. The poet calls for a reconstructive idea of education which would enable man to live in harmony with nature and respect the beauty of other creations of God. यानी यहाँ पे इसका थीम क्या है कि हमारे पोएट ये दिखाना चाहते हैं कि हमें ना दूसरे क्रिएचर के साथ भी मिल बांट कर रहना चाहिए, हम दोनों के बीच में क्या होना चाहिए, एक हार्मनी क्रिएट होना चाहिए। भगवान ने सिर्फ हमें नहीं बनाया, भगवान ने बाकी अदर क्रिएचर्स को भी बनाया है, तो हमें उन्हें भी रिस्पेक्ट करना चाहिए। It reiterates the idea that there should be equal room for all creations of nature and man should learn to accept and admire the beauty of creation, and the other creations of God should be allowed to exist peacefully and calmly side by side. हमें ऐसा क्या लगता है कि we are the super power, मतलब हम ह्यूमन बीइंग हैं तो हमसे बड़ा कोई है ही नहीं। तो हम क्या करते हैं, अपने फ़ायदे के लिए दूसरों को मार देते हैं, अपने फ़ायदे के लिए दूसरों को बचा के रखते हैं। तो हमारे पोइट कहते हैं कि हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, हमें एक बैलेंस क्रिएट करके रखना चाहिए, क्योंकि गॉड ने सबको बनाया है, सारे क्रिएचर को बनाया है, तो उनको भी जीने का हक है, उनको भी इस धरती पर एग्जिस्टेंस का हक है। तो this was the theme of the whole poem. Now let's go for the explanation. अब देखो सबसे पहले स्टेंजा जो है वो हमारा क्या कहता है कि snake came to my water trough on a hot hot day and I in pyjamas for the heat to drink there. In the deep strange scented shade of the great dark carob tree I came down to the step with my pitcher.
तो अब ये हमारे पोएट क्या बोल रहे हैं कि मैं अपने पैजामा में बाहर निकला। क्यों? क्योंकि जो मौसम था वो बहुत गर्म था, बहुत मीन्स बहुत ज़्यादा गर्म था। यहाँ पे उन्होंने रिपीटेशन क्रिएट करा है ताकि ये दिखाने के लिए कि गर्मी वहाँ पे बहुत ज़्यादा थी, ठीक है। तो बहुत गर्मी का मौसम था, मैं अपने पैजामा में बाहर निकला। किस लिए? अपने हाथ में एक पिचर लेकर, पिचर मतलब मग्गा लेकर, ताकि मैं क्या कर सकूँ, पानी पी सकूँ। लेकिन जैसे मैं अपने वाटर ट्रफ के पास जाता हूँ, वहाँ पे मैं क्या देखा हूँ कि ऑलरेडी एक Snake वहाँ पे पहले आया हुआ है, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गई। नेक्स्ट, मैंने जैसे लास्ट वीडियो में बताया था ना, वैसे यहाँ पे हम लोग जो भी लिटरेरी डिवाइस है उसको एंड में देखेंगे। And must wait, must stand and wait for there was at the trough before me. यानी अब मुझे क्या करना चाहिए, यहाँ पे रुकना चाहिए, तब तक रुके रहना चाहिए जब तक कि वो विजिटर यहाँ से चला ना जाए। यानी वो विजिटर मेरे से पहले आया तो मुझे यहाँ पे रुके रहना चाहिए। He reached down from a fissure in the earth wall in the gloom and trailed his yellow brown slackness soft bellied down over the edge of the stone trough and rested his throat upon the stone bottom. तो यहाँ से जो हमारे पोएट हैं वो उस Snake की ब्यूटी को एडमायर करना स्टार्ट करते हैं। तो वो क्या बताते हैं कि जो अर्थ है उस अर्थ के क्रैक से वो निकल कर बाहर आया, वो अर्थ जो बिल्कुल डार्कनेस से भरा हुआ है। यानी अगर आप अर्थ के बॉडी के अंदर जाओगे, यानी इस क्रस्ट के अंदर जाओगे, तो वहाँ पे कोई भी लाइट नहीं होती, डार्कनेस होती है, ठीक है। तो हमारे पोएट कह रहे हैं कि ये अर्थ के वॉल से निकल कर बाहर आया, जहाँ पे छोटा सा क्रैक बना हुआ है, फिजर का मतलब क्रैक, और वो क्रैक के अंदर का जो एरिया कैसा है वो बिल्कुल ग्लूमी है, मतलब फुल ऑफ डार्कनेस है। वहाँ से निकलता हुआ ये येलो ब्राउन कलर का जो Snake है, जिसकी बेली बहुत ही सॉफ्ट है, वो क्या करता है, उस स्टोन ट्रफ के पास आकर अपना जो थ्रोट है वो उस स्टोन के ऊपर रखकर नीचे जो पानी है वहाँ से वो पानी पी रहा है। And where the water had dripped from the tap in a small clearness, he sipped with his straight mouth, softly drank through his straight gums into his slack long body silently. यानी जहाँ से मान लो ये जो है वो एक टैप है, ठीक है, अब इस टैप से जो पानी है वो नीचे गिर रहा है, नीचे गिरने के बाद यहाँ पे ना थोड़ा सा पानी जो है वो जमा हो गया। तो अब ये Snake क्या कर रहा है, वो Snake धीरे धीरे अपने उस लॉन्ग बॉडी को आराम से ऐसे पसार कर, मतलब एक जगह पे रख कर वो क्या कर रहा है, पानी पी रहा है अपने स्ट्रेट माउथ से, और बिल्कुल साइलेंटली, कोई भी आवाज़ नहीं कर रहा वो। Someone was before me at my water trough and I like a second comer waiting.
और ऐसा लग रहा था कि मानो मेरे से पहले कोई वहाँ पे आ चुका है वाटर ट्रफ पे और मैं वहाँ पे आने वाला कौन हूँ, सेकेंड कमर हूँ, इसलिए मुझे क्या करना चाहिए, वेट करना चाहिए। कुल मिलाकर हमारे पोएट ये कहना चाह रहे हैं कि Snake वहाँ पे पहले आया है तो उसे पहले पानी पीने दिया जाना चाहिए, मुझे उसे डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। जब वो वहाँ से चला जाए तब मैं क्या करूँगा, अपना पिचर भरूंगा। He lifted his head from his drinking as cattle do and looked at me vaguely as drinking cattle do. तो Snake ने क्या किया, थोड़ा सा वाटर सिप किया, थोड़ा सा पानी पिया और उसने सर को उठाया, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि एक केटल जो है वो पानी पीने के बाद अपने सर को उठाता है। और उसने मुझे उस तरीके से देखा बिल्कुल वैसे ही जैसे ही एक पानी पीता हुआ केटल जो है वो रुक कर किसी को देखता है, इधर उधर वो देखता है पोएट को। And flickered his two forked tongue from his lips and mused a moment. यानी उसने क्या किया, एक Snake का जो वो टंग होता है वो बिल्कुल ऐसा होता है ना, ऐसे फॉक जैसा बना होता है, तो उसने अपने टंग को कुछ सेकंड के लिए ऐसे उप-, अंदर बाहर अंदर बाहर किया, फ्लिकर किया। उसके बाद कुछ देर के लिए वो सोचा, म्यूज का मतलब होता है थॉट, ठीक है, कुछ देर के लिए वो सोचा। And stooped and drank a little more, और उसके बाद फिर से वो क्या हो गया, नीचे की ओर झुका और झुकने के बाद थोड़ा सा और पानी पिया। पहले वो पानी पिया, ऊपर उठा, पोएट को देखा, थोड़ी देर सोचा, अपने टंग को आगे पीछे किया, उसके बाद वापस से वो नीचे बेंड हो गया और थोड़ा सा और पानी पिया। Being earth brown earth golden from the burning bowels of the earth, यानी वो जो Snake था वो थोड़ा सा earthen brown and earthen golden colour का हो चुका था, क्योंकि हमें पता है कि कोई भी चीज़ को अगर हम मड के अंदर रखते हैं या मड से वो ज़्यादा इंटरेक्ट करेगा तो उस पर मड लग जाती है। तो वैसे उस Snake के बॉडी में ना थोड़ा सा अर्थ का स्ट्रक्चर आ रहा था, इसलिए यहाँ पे ये लाइन्स यहाँ पे लिखे गए हैं, ठीक है। और वो बिल्कुल बॉटम ऑफ द अर्थ रह रहा था ना, मतलब नीचे जाके उस क्रैक के अंदर जाकर वो अर्थ का जो क्रस्ट है उसके अंदर जाकर वो रह रहा था, तो इसलिए यहाँ पे ये लाइन्स यूज़ किए गए हैं। On the day of Sicilian July with Etna smoking, the voice of my education said to me, he must be killed. For in Sicily the black, black snakes are innocent, the gold are venomous. तो वो जो दिन था वो बिल्कुल इतना गर्म था जैसे कि सिसिलियन जुलाई में होता है ना। सिसिलियन एक जगह है जहाँ पे जुलाई के महीने में हीट जो होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, मीन्स गर्मी बहुत ज़्यादा होती है। तो उन्होंने यहाँ पे बोला है कि ये दिन बिल्कुल सिसिलियन जुलाई के जैसा था, इतनी गर्मी थी वहाँ पे और ऐसा लग रहा था कि वहाँ पे जो एटना वोल्केनो है, Etna is a type of volcano, वो क्या कर रहा है, फट रहा है, स्मोक क्रिएट कर रहा है वहाँ पे। तभी मेरे अंदर से एक वॉइस आई, जिस जो वॉइस मेरे एजुकेशन से मिली हुई वॉइस थी। इसका मतलब मेरे एजुकेशन ने मुझे सिखाया था कि सांप को मार दो। क्यों मार दो? क्योंकि Sicily में कोई भी जो ब्लैक Snake होता है वो इनोसेंट होता है और जो गोल्ड Snake होता है वो वेनेमस होता है।
इसलिए मुझे क्या करना चाहिए, इसे मार देना चाहिए। ये कौन बोल रहा है? ये मेरा एजुकेशन बोल रहा है, जिस एजुकेशन को मैंने क्या किया, गेन किया था। And voices in me said if you were a man you take a stick and break him now and finish him off. यानी अंदर ही अंदर उनका जो वॉइस है, एक होता है ना इनर वॉइस, है ना, इनर कॉन्फ्लिक्ट भी कई बार हमारे अंदर क्रिएट हो जाता है। तो ये जो इनर कंसाइंस है, इनर वॉइस जो है हमारे पोइट का, वो ये कह रहा है कि अगर तुम एक मैन हो, यानी अगर तुम ब्रेव इंसान हो, तो तुम क्या करोगे, अभी के अभी एक स्टिक लोगे और इस snake को यहीं पे मार डालोगे, इसे फिनिश कर दोगे। But must I confess how I liked him, लेकिन मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि मैं उसे कितना पसंद कर रहा था, वो snake मुझे कितना पसंद आ रहा था। How glad I was he had come like a guest in quiet to drink at my water trough. मुझे कितनी खुशी हो रही थी कि वो snake जो है वो एज अ गेस्ट वहाँ पर बड़े शांति से आया और मेरे वाटर ट्रफ में आके क्या कर रहा है, पानी पी रहा है। तो कोई अपने गेस्ट को नुकसान क्यों पहुँचाना चाहेगा? तो हमारे पोएट भी वही बोल रहे हैं कि मुझे बहुत खुशी हो रही थी, मैं सच बताऊँ तो मुझे वो सांप बहुत पसंद था और मुझे इतनी खुशी हो रही थी कि वो सांप एक गेस्ट के जैसा मेरे वाटर ट्रफ में आया था पानी पीने के लिए, एंड डिपार्ट पीसफुली, और बड़े ही शांति से वहाँ से चला भी जाएगा, without creating any noise, without creating any destruction. हाँ, वो भले ही मुझे थैंक नहीं बोलेगा, मुझे पता है, लेकिन वो बड़े ही शांति से आया और शांति से चला भी जाएगा। Into the burning bowels of this earth, फिर से यहाँ पे बर्निंग बोवेल बताया गया है, यानी वो जगह जिस जगह में वो चला जाएगा, और उसको बर्निंग बोवेल इसलिए कहा गया है क्योंकि उसके ऊपर क्या बना हुआ है, वोल्केनो, मतलब इसी अर्थ के ऊपर वोल्केनो बना हुआ है, उसके नीचे वो चला जाएगा, तो एक तरह से वो बर्निंग बोवेल हो गया ना। देखो यहाँ पे मैंने लिखा है कि reference to the hot bottom of Mount Etna which is a volcano. तो वोल्केनो के नीचे क्या होता है, गर्मी होती है, वहाँ से लावा निकलता है, तो इसीलिए वो जो अर्थ है वो इतना गर्म था, इसीलिए वो बोल रहा है कि उस अर्थ के अंदर चला जाएगा वो। Was it cowardice that I dared not kill him, क्या ये, क्या मैं डरपोक था कि मैंने उसे मारा नहीं? Was it perversity that I long to talk to him, क्या ये इलॉजिकल है कि मुझे उससे बात करने का मन कर रहा था? Was it humanity to feel so honoured, क्या ये ह्यूमैनिटी था कि मैं ऐसे इतना ऑनर कर रहा था? I feel so honoured and yet those voices, if you are not afraid you would kill him, and truly I was afraid, I was most afraid, but even so honour still more. तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि मेरे अंदर ना वो वॉइस गूंज रहा था बार बार कि अगर तुम्हें डर नहीं लगता है, अगर तुम डरपोक नहीं हो, तो तुम क्या करोगे, उसको मार डालोगे। लेकिन सच कहूँ तो मैं डरा हुआ था, मैं बहुत डरा हुआ था, लेकिन उससे भी ज़्यादा मैं क्या कर रहा था, उसे सम्मान कर रहा था, मैं उसे रिस्पेक्ट कर रहा था, उस क्रिएचर की रिस्पेक्ट कर रहा था जो वहाँ पर आया था। That he should seek my hospitality From out the dark door of the secret earth, यानी शायद वो यहाँ पे आया हो मेरी हॉस्पिटैलिटी को देखने के लिए या मेरी हॉस्पिटैलिटी मांगने के लिए। हॉस्पिटैलिटी क्या होता है? हॉस्पिटैलिटी किसको बोलते हैं? यानी मान लो आपके घर में कोई आता है तो आपको उसका अतिथि सत्कार करते हो ना, आप उसका ध्यान रखते हो ना, उसको वेलकम करते हो ना, तो शायद वो मुझसे अपना वेलकम करवाना चाहता हो। यानी जब भी कोई गेस्ट आता है वो चाहता है कि उसका वेलकम किया जाए। और वो आया कहाँ से था? Dark door of the secret earth, यानी उसी जगह से वो अर्थ के अंदर से आया। बार बार यहाँ पे एक ही लाइन रिपीट कर रहा है लेकिन डिफरेंट एक्सप्रेशंस के साथ। वो उस अर्थ के अंदर से आया था जो अर्थ बिल्कुल डार्क था, है ना। He drank enough and lifted his head dreamily as one who has drunken and flickered his tongue like a forked night on the air so black. अब जब उसने अपना पानी पीना उसका हो गया, यानी जब उसने पेट भर पानी पी लिया, मन भर पानी पी लिया, तो उसने अपने हेड को उठाया, ठीक है, और थोड़ा सा इधर उधर घूमा, और वो इस तरीके से घूम रहा था मानो कि वो पी रखा हो उसने, ठीक है, वो सपने देख रहा हो, वो पी रखा हो। और उसके बाद अपने टंग को वो फ्लिकरिंग करने लगा, मतलब वो अंदर बाहर अंदर बाहर करने लगा। Seeming to lick his lips, ऐसा लग रहा था कि जब हम पानी पीते हैं या कभी जूस पीते हैं तो हम क्या करते हैं, अपने लिप्स को ना अपने टंग से चाटते हैं ना, थोड़ा अच्छा लगता है हमें। तो ऐसे लग रहा था कि snake ने पानी पिया, पानी पीने के बाद जो एक्स्ट्रा वाटर उसके लिप पे लगा हो उसने उस लिप को क्या किया, चाटा, है ना, लिक किया। And looked around like a god unseeing into the air, और उसके बाद इधर उधर देखने लगा जैसे कि गॉड देखते हैं हर किसी को। यानी यहाँ कहने का मतलब क्या है कि भगवान जिस तरीके से इक्वल आई रखते हैं सभी क्रिएचर के ऊपर, वैसे ही वो जो snake है वो इधर उधर देखता है इक्वली, मतलब उसके नज़र में कोई छोटा कोई बड़ा ऐसा कुछ नहीं, बिल्कुल same. And slowly turn his head, उसके बाद उसने अपने हेड को बेंड किया। And slowly very slowly as if thrice a dream proceeded to draw his slow length curving round. उसके बाद बड़े ही धीरे से, ऐसा लगता हो मानो कि वो सपने में है, और ड्रीम का मतलब है सपने में या सपना देख रहा है, यानी एकदम धीरे धीरे मानो वो सपने में क्या कर रहा है, झूमते हुए इधर से उधर जा रहा है। तो क्या करता है, मुड़ता है और अर्थ के अंदर चला जाता है, पूरा नहीं जाता, मतलब वो जा ही रहा है अभी। And climb again the broken bank of my wall face, तो वो जो मेरा वॉल फेस था, इसका मतलब जो पोएट का वॉल था, वॉल के अंदर छोटा सा क्रैक था, उस क्रैक के अंदर वो जा रहा होता है। And as he put his head into the dreadful hole, dreadful का मतलब टेरिबल, तो पोएट के नज़र में तो वो टेरिबल ही है क्योंकि उसके अंदर ना कोई लाइट है, ना प्रॉपर एयर है, ना वहाँ पे कोई न्यूट्रिएंट्स है, तो एक तरह से वो ड्रेडफुल होल ही है। लेकिन स्नेक्स तो होल में ही रहते हैं ना। And as he slowly drew up, snake easing his shoulder and entered farther, a sort of horror, a sort of protest against his withdrawing into the horrid black hole, deliberately going into the blackness and slowly drawing himself after, overcame me now his back was turned.
अब धीरे धीरे वो Snake ने सबसे पहले क्या किया, अपने सर को उस क्रैक के अंदर डाला। अब धीरे धीरे उसकी, उसका जो शोल्डर है, शोल्डर तो होता नहीं है, लेकिन पोएट कह रहे हैं कि पहले अपना सर उसने अंदर डाला, फिर धीरे धीरे वो क्या कर रहा है, अपना शोल्डर को अंदर डाला, अब उसके बाद वो अंदर जा ही रहा होता है। लेकिन इस टाइम क्या होता है कि वो Snake जब अंदर जा रहा होता है तो उसका पीठ मेरी तरफ होता है, और ना जाने क्यों उसको ऐसे मेरे पास से जाते देख मेरा मन एकदम से विचलित हो उठा। क्यों? क्योंकि ऐसा लग रहा था कि वो पीछे तरफ से जा रहा है, उसे अब यहाँ नहीं जाना चाहिए। मैंने इधर उधर देखा, I put down my pitcher, मैंने अपना जो पिचर है मतलब मग्गा जो है उसको मैंने नीचे रखा। I picked a clumsy log, और मैंने एक भद्दा सा जो भी मेरे अगल बगल एक लकड़ी का टुकड़ा पड़ा हुआ था, मैंने उस लकड़ी के टुकड़े को उठाया and threw it at the water trough with a clatter, और मैंने क्या किया, फेंक मारा, दे मारा, किसके तरफ, उस Snake के ऊपर। उस डंडे को उठाया और उसको वाटर ट्रफ के और फेंक मारा जहाँ पे वो Snake था। I think it did not hit him, मुझे लगा कि उस सांप को ये डंडा जो है वो लगा नहीं, but suddenly that part of him that was left behind convulsed in undignified state. अब हुआ क्या कि जो भी उसका थोड़ा सा पार्ट बाहर बचा हुआ था, बाकी तो अंदर जा चुका था, थोड़ा सा पार्ट जो भी बाहर बचा हुआ था वो भी एकदम स्पीडली क्या हो गया, उस क्रैक के अंदर चला गया। अनडिग्निफाइड हेस्ट का मतलब मानो कि जो प्रशंसा मैं कर रहा था उसको एक डिग्निटी मिलनी चाहिए, लेकिन वो डिग्निटी उसे मिली नहीं और वो वैसे ही चला गया। यानी इसके पहले वो धीरे धीरे आराम से जा रहा था विद डिग्निटी, लेकिन जैसे ही हमारे पोएट ने क्या किया, वो लॉग थ्रो किया, उसके बाद वो हड़बड़ा के चला गया, इसीलिए यहाँ पे बोला गया undignified haste. Writhed like lighting lightning and was gone into the black hole the earth lipped fissure in the wall front, at which in the intense still noon I stared with fascination. अब वो बिल्कुल लाइटनिंग के तरह ही एकदम पूरा स्पीड में क्या हो गया, ट्विस्ट एंड टर्न किया और वहां से भाग गया, मतलब अंदर घुस गया। कहाँ पे? The earth lipped fissure. Fissure का मतलब क्रैक, अर्थ लिप्ड मतलब मानो कि वो अर्थ का क्या हो, लिप हो, उसके अंदर वो चला गया, जो कहाँ पे था, मेरे वॉल फ्रंट में था। मैं वहाँ पे खड़ा खड़ा फैसिनेशन के साथ उसे देखे जा रहा हूँ, मैं विश कर रहा हूँ कि काश वो Snake क्या हो जाए, फिर से वापस निकल के मेरे पास आ जाए, मतलब वहाँ पे वापस आ जाए। I immediate and immediately I regretted it. अब मुझे इस बात का ना बहुत रिग्रेशन हुआ कि आखिर मैंने ऐसा किया क्यों। I thought how paltry, how vulgar, what a mean act. तो मैंने लगा, मुझे लगा क्या मैंने बेकार सा एकदम वल्गर सा काम कर दिया। It is a kind of mean act, एकदम चीप वाली हरकतें, छपरी वाली हरकतें हमने कर दी। I despised myself and the voices of my accursed human education. और उसी समय मैंने क्या किया, मैंने, मुझे ना खुद से हेट वाली फीलिंग आ रही थी, और साथ साथ में वो जो एजुकेशन मुझे मिला था जिसने ये कहा था कि सांप को मार डालो क्योंकि वो वेनमस है, तुम एक इंसान हो, ऐसे करके उस चीज़ को ना मैं अंदर से कर्स दे रहा था, मुझे मतलब मैं बद्दुआएं दे रहा था अपने एजुकेशन को, और साथ साथ में मुझे खुद से भी नफरत होने लगी थी कि मैंने ऐसा किया क्यों।
And I thought of the albatross and I wished he could come back my snake. और मुझे ना उस एल्बाट्रॉस की याद आई। किस एल्बाट्रॉस की? उस एल्बाट्रॉस की the rime of the ancient mariner में उस मैरिनर ने क्या करा था, एल्बाट्रॉस को मार डाला था, ठीक है, बिना किसी मतलब का। उसी प्रकार से Snake को उसने क्या किया, हार्म करने का प्रयास किया। अब उसे बहुत रिग्रेशन हो रहा है, जैसे कि उस मैरिनर को हो रहा था, हाँ पढ़ा है ना आपने। और वो ऐसा विश कर रहा था कि काश वो Snake वापस आ जाए, काश वहाँ से निकल के बाहर आ जाए। For he seem to me again like a king. और वो सांप, वो Snake जो है वो हमारे पोएट को एज अ किंग जैसा लग रहा था, मतलब वो एज अ किंग था, like a king in exile uncrowned in the underworld now due to be crowned again. मतलब मानो कि एक राजा जो एग्जाइल में, एग्जाइल मतलब देश से जब उसको निकाल दिया जाता है, जैसे भगवान श्री राम क्या हुए थे, चौदह सालों के लिए वनवास पे चले गए थे ना, उनको भेज दिया गया था, उसको एग्जाइल कहते हैं वनवास को, मतलब देश से निकाल देना। तो मानो कि एक किंग जो है वो कई दिनों तक, कई सालों तक एग्जाइल में रहा हो, वनवास में रहा हो, अब वो वापस आया लेकिन उसका कोरोनेशन ही नहीं हुआ, मतलब उसको क्राउन पहनाया ही नहीं गया। लेकिन अब हमारा पोएट चाहता है कि वो Snake वापस से बाहर आ जाए ताकि उसको मैं क्राउन पहना सकूँ, मतलब उसको मैं फिर से एडमायर कर सकूँ, उसकी ब्यूटी को एडमायर कर सकूँ, यानी नेचर के क्रिएचर की ब्यूटी को एडमायर कर सके वो। And so I missed my chance with one of the lords of life. ठीक है, इस तरह से उन्होंने उस Snake को लॉर्ड्स ऑफ लाइफ कहा है। And I have something to expiate. Expiate का मतलब क्या होता है? अमेंड, यानी दूसरों से माफ़ी मांगना। और यहाँ पे जो हमारे पोएट हैं वो माफ़ी मांगते हैं किस चीज़ पर? अपनी इस गंदी हरकत पर, और अपने आप को वो बड़ा ही छोटा समझते हैं। Means he is thinking himself as a small creature, मतलब वो Snake से भी उसने, उन्होंने अपने आप को छोटा समझा। क्यों? क्योंकि जब वो Snake आया उसने हमारे पोएट को तो देखा, लेकिन उसने कुछ नहीं बोला, कुछ किया भी नहीं, वो आराम से पानी पिया और लौट रहा था। लेकिन हमारे पोएट ने क्या किया, उस Snake को देखा, एडमायर किया, लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने उसके ऊपर उस लॉग ऑफ वुड को थ्रो कर दिया, मतलब उस लकड़ी को थ्रो कर दिया, दे मारा। और इसी बात से उनको बहुत ज़्यादा पछतावा हो रहा है, रिग्रेशन हो रहा है। तो ये पोम जो है वो यहीं पे ख़त्म होता है। अब हम लोग देखते हैं कि इसमें जो पोइटिक डिवाइसेस यूज हुए हैं वो क्या क्या है। जैसे पहले वाले स्टेंजा में एलिट्रेशन हो रहा है, कहाँ पे हो रहा है? देखो एस साउंड यहाँ पे रिपीट हो रहा है ना, तो यहाँ पे एलिट्रेशन हो रहा है, रिपीटेशन भी यहाँ पे हो रहा है। एक चीज़ ध्यान रखना, इस पूरे स्टोरी मतलब पोएम में मैंने कुछ चीज़ें देखी हैं, जैसे कि एक सिमिली का बहुत बड़ा यूज़ हुआ है यहाँ पे। दूसरा मैंने देखा है वो है एनाफोरा, ठीक है, एनाफोरा का भी अच्छा खासा यूज़ हुआ है। और जहाँ भी देखो कि Snake को ही करके पुकारा गया ना, वहाँ पे पर्सोनिफिकेशन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा स्माइल, आप स्माइल बोल रहा हूँ, सिमिली दिखेगा, साथ साथ में आपको एनाफोरा भी दिखेगा, मैं आपको बताऊंगा। एपिथेट, अभी एपिथेट क्या होता है, जब ऐसे यहाँ बोला गया ना स्ट्रेन सेंटेड, तो ये स्ट्रेन सेंटेड जो है वो यूज़ हुआ है यहाँ पे कैरब ट्री के लिए, क्योंकि वो जो जगह था वो थोड़ा सा अलग ही टाइप का सेंट कर रहा था, इसीलिए। नेक्स्ट स्टेंजा में यहाँ भी एलिट्रेशन हो रहा है, देखो एलिट्रेशन यहाँ पे कहाँ पे हो रहा है? स्लैक एंड सॉफ्ट, तो यहाँ पे देखो एस साउंड रिपीट हो रहा है और यहाँ ब्राउन और बेली, यहाँ पे बी साउंड रिपीट हो रहा है, तो यहाँ पे एलिट्रेशन है। रिपीटेशन यहाँ पे मस्ट का हो रहा है। पर्सोनिफिकेशन यहाँ पे किस चीज़ का हो रहा है? देखो यहाँ पे Snake को ही करके बोला गया है। थर्ड स्टेंजा में सिमिली हो रहा है पहले लाइन में, क्यों? क्योंकि सिमिली, देखो सिमिली मेटाफर में क्या डिफरेंस है, पहले मैंने बताया था ना, सिमिली में क्या होता है कि जब हम दो अनलाइक चीज़ों का कंपैरिजन करते हैं लाइक और एज का यूज़ करके तो सिमिली होता है, और जहाँ पे लाइक और एज नहीं होता वहाँ पे क्या होता है, मेटाफर होता है। तो he lifted his head from his drinking as cattle do, तो यहाँ पे देखो एज वर्ड यूज हुआ ना। तो बेटा आपको क्या करना है ना, जब भी आप पोम पढ़ते हो और, और कभी भी पोएटिक डिवाइस पूछ दिया जाए तो इन दोनों वर्ड पे ना सबसे पहले ध्यान देना कि कहीं वहाँ पे लाइन में, मैं दो चीज़ बता दे रहा हूँ, सबसे पहले देखना कहीं लाइक और एज तो नहीं है, अगर है तो देखना क्या कंपैरिजन हो रहा है, नहीं हो रहा है सिमिली, ठीक है। दूसरा पोएटिक डिवाइस में क्या देखना है कि फर्स्ट लेटर को देखना है, वर्ड्स के फर्स्ट लेटर को देखना है क्या साउंड मैच कर रहा है, अगर साउंड मैच कर रहा है तो वहाँ पे एलिट्रेशन होगा, ध्यान रखना, ठीक है। सेकंड वाले में देखो I like a second comer, तो यहाँ पे I like a second comer, तो उन्होंने यहाँ भी सिमिली यूज किया। फोर्थ वाले में देखो फिर से सिमिली आ गया, यहाँ पे एलिट्रेशन भी यहाँ पे है, कैसे? एलिट्रेशन में एफ साउंड भी रिपीट हो रहा है, यहाँ पे देखो फ्लिकर्ड एंड फॉग्ड, और टी साउंड भी रिपीट हो रहा है टू एंड टंग में, ठीक है। विजुअल इमेजरी यहाँ पे एटना स्मोकिंग, ऐसा लग रहा है कि वो जो वोल्केनो है वो स्मोकिंग कर रहा है, मीन्स वहाँ से धुआं निकल रहा है, तो ये एक इमेजरी क्रिएट करता है हमारे माइंड में। Burning boils of the earth, यहाँ पे ये एक इमेजरी क्रिएट करता है, मानो कि जो अर्थ है वो जल रहा है, उसके अंदर लावा है। नेक्स्ट इज रिपीटेशन, यहाँ पे देखो ब्लैक ब्लैक वर्ड जो है वो रिपीट किया गया है ताकि यहाँ पे एम्फेसाइज क्रिएट किया जा सके। नेक्स्ट एलिट्रेशन फिर से यहाँ पे आ गया, देखो पीसफुल एंड पैसिफाइड में पी साउंड रिपीट हो रहा है, बर्निंग एंड बॉयल में बी साउंड रिपीट हो रहा है। सिमिली यहाँ भी है, he had come like a guest, तो उसको एज अ गेस्ट के रूप में क्या किया गया है, कंपेयर किया गया। तो ही मतलब कौन, ही मतलब फिर से यहाँ पे कौन आ गया, Snake. तो यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, पर्सोनिफिकेशन। थोड़े जगह में मैंने शायद पर्सोनिफिकेशन छोड़ दिया है, तो जहाँ पे ही आपको समझ जाओ पर्सोनिफिकेशन है। रिपीटेशन यहाँ पे अफ्रेड वर्ड का क्या हो रहा है, रिपीटेशन हो रहा है, ताकि यहाँ पे क्या क्रिएट किया जा सके, एम्फेसिस क्रिएट किया जा सके। नेक्स्ट एट नंबर स्टेंजा में क्या हो रहा है, एलिट्रेशन। डार्क डोर में डी साउंड है, यहाँ पे देखो एच साउंड है, ही इज हेड, और डी साउंड है यहाँ पे ड्रीमी एंड ड्रंकन में। लिक हिज लिप में क्या हो जाएगा, एल साउंड यहाँ पे रिपीट हो रहा है। सिमिली यहाँ पे है lifted his head dreamily as one who has drunken, ऐसा मानो कि कोई पी रखा हो, ठीक है। सेकेंड सिमिली यहाँ पे हो रहा है his tongue like a forked knife, तो उसके टंग को किसके जैसा क्रिएट किया गया है, फोक नाइट के जैसा। नेक्स्ट अब थर्ड है यहाँ पे एनाफोरा। अब देखो एनाफोरा होने के लिए ना मैंने यहाँ पे जो ये वर्ड है ना वो गलती से लिख दिया, एंड जो है वो स्टार्टिंग में यहाँ पे होगा स्टैंजा में। तो अब देखो दोनों स्टैंजा सॉरी दोनों जो लाइन है वो किससे स्टार्ट हो रहा है, एंड और एंड से, तो यहाँ पे हो गया एनाफोरा। तो ये मेरे से थोड़ा मिस प्रिंटिंग हो गया, सॉरी मिस टाइपिंग हो गया।
Next is seeming to the leak. अब इसमें देखो एनाफोरा फिर से आ गया, एंड एंड एंड। तो जब भी स्टार्टिंग लाइन में क्या होता है, कोई वर्ड रिपीट होता है बार बार तो एनाफोरा होता है। सिमिली यहाँ भी है, क्यों? क्योंकि Snake को किससे कंपेयर किया गया है, गॉड से। रिपीटेशन यहाँ भी क्रिएट हो रहा है, स्लोली वर्ड जो है वो रिपीट हो रहा है। एलिट्रेशन यहाँ पे देखो ब्रोकन एंड बैंक। अब यहाँ पे जो एलिट्रेशन है वो ब्रोकन बैंक में नहीं है, थोड़ा सा मेरे से वो स्टेंजा में आगे पीछे हो गया। यहाँ पे जो एलिट्रेशन है वो देखो यहाँ पे हीज और हेड, ठीक है, इस जगह पे एलिट्रेशन हो रहा है। यहाँ पे क्या क्या हो रहा है, हीज और हेड में, ठीक है। और ये जो दूसरा स्टेंजा है इसमें यहाँ पे हो जाएगा आपका ब्रोकन एंड बैंक, तो इस जगह में एलिट्रेशन जो है वो ब्रोकन एंड बैंक यहाँ जुड़ जाएगा, ठीक है। थोड़ी सी मेरे से मिस्टेक हो गई है, आप लोग समझ लेना है इसको। नेक्स्ट यहाँ पे भी एनाफोरा हो रहा है, एंड एज ही, देखो एंड एज ही, और यहाँ भी रिपीट हो रहा है एंड एज ही। तो इस तरीके से जो फ्रेज है वो रिपीट हो रहा है दोनों कंसेक्यूटिव लाइंस में, तो एनाफोरा हो गया। रिपीटेशन यहाँ पे हो रहा है, सॉर्ट ऑफ वर्ड जो है वो रिपीट हुआ है। और एलिट्रेशन देखो ही पुट हिज हेड, ये ही पुट हिज हेड जो है वो भी यहाँ पे एलिट्रेशन, सॉरी हाँ एलिट्रेशन यहाँ पे हो जाएगा ही एस साउंड का। नेक्स्ट अब इसमें देखते हैं एनाफोरा हो रहा है क्योंकि आई और आई जो वर्ड है वो स्टार्टिंग में है। ओनोमेटोपिया यहाँ पे हो रहा है क्लैटर। जब भी आपको कोई भी साउंड लगे, देखने में लगे कि कोई भी साउंड है, किसी भी चीज़ का साउंड है, तो वो ओनोमेटोपिया होता है। तो यहाँ पे ये क्लैटर जो है वो ओनोमेटोपिया है। ट्वेल्थ नंबर स्टेंजा में देखते हैं सिमिली रिदड लाइक लाइटनिंग, ठीक है। तो Snake के मोमेंट को किससे कंपेयर किया गया, लाइटनिंग के मोमेंट से कंपेयर किया गया है, तो इसलिए यहाँ पे सिमिली हो रहा है। मेटाफर यहाँ पे हो रहा है अर्थ लिप्ट फिजर, यानी पोएट ने क्या किया है, अर्थ को यानी होल ऑफ द अर्थ को किससे कंपेयर किया गया है, लिप्स से। लास्ट मतलब सेकंड लास्ट स्टेंजा जो है इसमें देखो सिमिली हो रहा है। सिमिली यहाँ पे बता रहा है कि Snake को किससे कंपेयर किया गया है, किंग से, और यहाँ पे कौन सा वर्ड यूज किया गया है, लाइक। पर्सोनिफिकेशन यहाँ पे हो रहा है, Snake को कम पर्सोनिफाई किया जा रहा है। एल्यूजन क्या होता है बेटा, एल्यूजन का मतलब होता है जब भी हम कोई नॉर्मल चीज़ को कंपेयर करते हैं किसी बहुत ही फेमस चीज़ से, तो वहाँ पे एल्यूजन होता है। तो यहाँ पे जो Snake है उसको कंपेयर किया गया है किससे, एल्बाट्रॉस से। अब एल्बाट्रॉस कौन है भाई, जो rime of the ancient mariner में बहुत फेमस था, ऐसे करके, ठीक है। लास्ट स्टेंजा देखो यहाँ पे क्या बोला है, एलिट्रेशन हो रहा है लॉर्ड्स एंड लाइफ, ठीक है, इनमें एल साउंड रिपीट हो रहा है। तो आई होप मेरे प्यारे बच्चों आपको ये पूरा वीडियो पसंद आया होगा, एक्सप्लेनेशन भी अच्छा होगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए everyone take care, be safe, keep learning and keep watching be smarty. साथ साथ में आपके pre boards and final examinations के लिए all the best. Thank you so much for watching this video.